क्या आपने भी अपने instagram एप्लीकेशन को अपडेट किया और अपडेट करने के साथ ही आप activity status के ऑप्शन को नहीं देख रहे हैं? तो कैसे देखेंगे, इस वीडियो में आपको सभी जानकारियां देने वाला हूं। छोटा सा वीडियो होगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप activity status को प्राप्त कर सकते हैं अपने instagram एप्लीकेशन में। अगर आपने अपने instagram एप्लीकेशन को अपडेट किया है तो सभी सेटिंग्स आपको समझ में नहीं आ रही होगी और ऐसे में आपको instagram में activity status का ऑप्शन नहीं मिल रहा होगा। Don't worry, आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं और आपके सामने लाइव करके दिखाने वाले हैं कि किस तरह से आप उसे देख सकते हैं एंड उसे ऑफ या फिर ON कर सकते हैं। अगर आप भी जानना चाहते हैं इसके बारे में तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं Techh9 Official YouTube channel. Video को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। यहाँ पे पहले क्या होता था, अगर हमको activity status को सर्च करना होता था तो यहाँ पे हम प्राइवेसी पे क्लिक करते थे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता था activity status का। इस पे क्लिक करने के बाद हमें बटन मिल जाता था इसे ऑफ या फिर ON करने का, जिसके थ्रू हम ऑनलाइन को हाइड या फिर अनहाइड कर पाते थे। लेकिन अभी क्या है, अभी जो भी instagram का नया अपडेट आया है और जिसने भी अपने instagram एप्लीकेशन को अपडेट किया है उसके बाद जो सेटिंग का ऑप्शन है वो बदल गया है एंड यूजर को कुछ भी समझ नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे है मेरे पास नया instagram एप्लीकेशन जिसे मैंने अपडेट किया और यहाँ पे आप देख सकते हैं हम हैं अपने instagram की प्रोफाइल पे। राइट साइड में आपको थ्री लाइन का ऑप्शन मिल जाता है जिस पे क्लिक करके आप यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन देख रहे हैं, इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे आपको सब कुछ नया दिख रहा होगा। हालांकि इस पे मैंने रिसेंटली एक वीडियो बनाया है जिसमें मैंने इस सारे ऑप्शंस के बारे में आपको डिटेल में बताया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आई बटन में वीडियो का लिंक आपको मिल रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, आपको सभी ऑप्शंस के बारे में समझ आ जाएगा। तो यहाँ पे जैसे आप आएंगे अपडेट करने के साथ ही तो आपको अकाउंट सेंटर का ऑप्शन सबसे फर्स्ट में मिल जाता है, लेकिन यहाँ पे आपको वो ऑप्शन नहीं मिलेगा। आपको नीचे की तरफ जाना है, जाना है नीचे की तरफ जैसे आप करते जाएंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मैसेजेज एंड स्टोरी रिप्लाईज। यहाँ पे इस ऑप्शन को आपको ध्यान से देख लेना है। टैग एंड मेंशंस के जस्ट ऊपर आपको ये ऑप्शन मिल रहा होगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे क्लिक कर देते हैं आपके सामने दोबारा से काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाते हैं एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख रहा होगा शो activity status. इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक कर देते हैं आपके सामने एक ऑप्शन और आ जाता है यहाँ पे शो activity status का, और यहाँ पे आपको ऑफ या फिर ON करने का स्विच दिया हुआ है जिस पे क्लिक करके आप इसे ON कर सकते हैं एंड दोबारा से क्लिक करके आप इसे ऑफ कर सकते हैं। अगर आप इसे ON कर देते हैं तो क्या होता है कि आपके फ्रेंड या फिर आपके फॉलोअर को ये पता चल जाता है कि कब आप ऑनलाइन होते हैं या फिर कितने देर पहले आप ऑनलाइन थे। जैसे ही आप इसे ऑफ कर देते हैं तो इसकी जानकारी आपके फॉलोअर या फिर फ्रेंड को नहीं पड़ती है कि आप कब ऑनलाइन थे या फिर आप कितने देर पहले ऑनलाइन थे। तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं नए instagram एप्लीकेशन में, आपको यहीं पे ये ऑप्शन मिल जाता है। तो आपने देखा कितना आसान है इस ऑप्शन को ढूंढना। अगर ये ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है तो आप अपने instagram को दोबारा से अपडेट कर लीजिएगा या फिर कोई ग्लिच हो सकता है, लेकिन 90% केस में ये ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाएगा। अगर आपको किसी तरह की कोई भी दिक्कत होती है तो आप मुझे instagram पर मैसेज कर सकते हैं। instagram का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये छोटा सा वीडियो था जिसमें मैंने आपको बताया किस तरह से आप नए instagram एप्लीकेशन में activity status को प्राप्त कर सकते हैं। आशा करते हैं छोटा सा वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर देना है, ताकि आने वाली इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको अपलोड होते ही मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।